Hello everyone, welcome to my channel code story with Mike. तो आज हम अपने Graph Concepts and Qns के प्लेलिस्ट का वीडियो नंबर 9 करने वाले हैं, ठीक है। और सबसे पहले कुछ ज्ञान की बातें, ठीक है। देखो, जब आप पढ़ाई कर रहे होते हो तो मज़ा आपको तब आता है ना जब पढ़े हुए कंसेप्ट से, पढ़े हुए कंसेप्ट से कोई क्वेश्चन बन जाता है। तो अभी तक तो मैंने आपको कुछ कुछ कंसेप्ट्स बताए थे, ठीक है। जब क्वेश्चन बनना स्टार्ट होगा ना तब आपका इंटरेस्ट और बढ़ेगा और उससे क्या होगा, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा कि आपको वो फीलिंग आएगी, you will get that feeling, you will get that sense कि okay I am able to solve questions now, ठीक है। इसीलिए सिर्फ थ्योरी नहीं इंपॉर्टेंट होता है, उनका application practice is more important, ठीक है। मैंडेटरी है वो, practice application is very important, सिर्फ थ्योरी पढ़ने से नहीं होता, ठीक है। और इसी तरह अगले कुछ वीडियोज़ में आपको मज़ा आने वाला है क्योंकि जो पढ़ाया गया उस पर बेस्ड क्वेश्चंस आएँगे अब, ठीक है। क्वेश्चंस हम करेंगे लीट कोड के और पॉपुलर क्वेश्चंस, तो जब बनेगा तो बहुत कॉन्फिडेंस आएगा, बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। तो अब तक हमने क्या-क्या पढ़ लिया भाई? हमने Graph का रिप्रेजेंटेशन पढ़ लिया था, how to identify question is of graph topic, traversal सीख लिया था B F S and D F S से, साइकिल इन अ Graph सीख लिया था अनडायरेक्टेड Graph का using B F S and D F S, directed graph का यूजिंग डी एफ एस सीख लिया था, लेकिन BFS में हम रुके हुए थे। मैंने बोला था इससे पहले हम टोपोलॉजिकल सॉर्ट पढ़ेंगे, तो टोपोलॉजिकल सॉर्टिंग हमने डी एफ एस के थ्रू कर लिया था और BFS के थ्रू कर लिया था, Kahn's Algorithm, है ना। तो आज हम स्टार्ट करेंगे जो हमने मिस किया था, ये वाला हमने यहाँ पॉज लगाया था, है ना, detecting a cycle in a directed graph using BFS, ठीक है। आज हम ये करने वाले हैं। तो हमारा टॉपिक है आज का cycle detection in a directed graph using BFS। तो चलो आगे बढ़ते हैं। तो देखो, याद करो मैंने आपको टोपोलॉजिकल सॉर्ट क्यों पढ़ाया था। Cycle detection in directed graph using BFS पढ़ाने से पहले मैंने क्यों आपको पढ़ाया था टोपोलॉजिकल सॉर्ट, ठीक है, वो देखते हैं। कुछ तो रिलेशन होगा तभी तो मैंने पहले पढ़ाया उस। आप याद करो मैंने क्या बोला था कि टोपोलॉजिकल सॉर्ट सिर्फ डीएजी में निकाला जा सकता है। इसका मतलब याद है क्या था? Directed Graph होना चाहिए, ठीक है, और ए मतलब क्या था? एसाइक्लिक, ठीक है, डायरेक्टेड एसाइक्लिक Graph, है ना। तो डायरेक्टेड एसाइक्लिक Graph है तभी उसका टोपोलॉजिकल सॉर्ट निकल सकता है, ठीक है। इसका मतलब समझे, अगर मान लो टोपोलॉजिकल सॉर्ट नहीं निकल पाया तो मैं कह सकता हूँ कि भाई वो पक्का साइक्लिक रहा होगा। समझ गए मैंने क्या बोला? टोपोलॉजिकल सॉर्ट कब निकल सकता है? जब वो, ठीक है, Directed Graph तो होगा ही, उसी के बारे में पढ़ रहे हैं, बट वो एसाइक्लिक होना चाहिए। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर वो साइक्लिक हुआ ना तो भाई टोपोलॉजिकल सॉर्ट पॉसिबल ही नहीं है। ये चीज़ क्लियर है? तो दिमाग लगाओ, मैंने Kahn's Algorithm जब पढ़ाया था आपको ये क्या था? Topological sort using BFS, है ना। तो मैं Kahn's Algorithm ही लिखूंगा अभी दोबारा, ठीक है, और मैं देख लूँगा Kahn's Algorithm में जो हमारा कोड है वहाँ पर देख लूँगा कि अगर टोपोलॉजिकल सॉर्ट नहीं निकल पाया, नहीं निकल पाया मतलब साइकिल है, तभी टोपोलॉजिकल सॉर्ट नहीं निकल पाया, ठीक है। देख रहे हो कितना सिंपल हो गया, वही सेम कोड होगा Kahn's Algorithm वाला ही, क्योंकि याद करो अभी मैं क्या पढ़ा रहा हूँ, Directed Graph है, BFS है, और Kahn's Algorithm भी क्या था, BFS ही था ना, और Directed Graph था, ठीक है। तो ये भी चीज़ तो वही है, यानी कि अगर Directed Graph पर ही पढ़ रहे हैं, ये तो बात सही है, अगर साइक्लिक हुआ तो नो टोपोलॉजिकल सॉर्ट पॉसिबल है ना, ठीक है। तो एक काम करते हैं ना, टोपोलॉजिकल सॉर्ट वाला कोड लिखेंगे Kahn's Algorithm का, ठीक है। अगर नहीं हुआ, नहीं निकाल पाए टोपोलॉजिकल सॉर्ट, देन साइकिल है, डिटेक्ट कर लिया ना हमने साइकिल, तो देखा जाए तो हमारा काम हो गया, हमने साइकिल डिटेक्ट कर लिया in a directed graph using BFS। क्यों? क्योंकि Kahn's Algorithm B F E से तो, BFS ही था, है ना। कितना सिंपल हो गया। तो एक छोटा सा एग्जांपल लेके समझते हैं, ड्राई रन कर लेते हैं। तो एक सिंपल सा एग्जांपल ले लेते हैं जिसमें साइकिल है, ठीक है। और याद करो साइकिल है तो वही है, अपना Kahn's Algorithm लगाते हैं। इसकी इन डिग्री ज़ीरो है, इसकी इन डिग्री कितनी है, दो एरो आ रहे हैं इस पर ना, दो है, इसकी इन डिग्री वन है, इसकी इन डिग्री वन है। तो याद करो मैंने क्या कहा था कि ज-, Kahn's Algorithm में क्या करते थे कि जिसकी इन डिग्री ज़ीरो पहले उसको डाल देते थे, ज़ीरो को डाल दिया, ठीक है, फिर ज़ीरो को पॉप करते थे। ज़ीरो से कहाँ कहाँ जा सकते हैं, ज़ीरो को पॉप कर लिया, यहाँ पर आंसर में ज़ीरो लिख दिया। ज़ीरो से कहाँ जा सकते हैं, वन जा सकते हैं, तो वन का इन डिग्री घटाया हमने, वन का इन डिग्री घटाया तो वन आ गया, ठीक है, वन आ गया। अब ज़ीरो से तो और कहीं नहीं जा सकते हैं, और इन डिग्री किसी का ज़ीरो है भी नहीं, तो ये क्यू में कुछ डलाएगा ही नहीं, ठीक है। तो आप नोटिस करो आपने सिर्फ कितना नोड विजिट कर पाए, आप सिर्फ ज़ीरो विजिट कर पाए, एक ही नोड विजिट कर पाए अपने क्यू में, आप सिर्फ एक ही नोड डाल, डोल, डाल पाए, ठीक है। तो नोड काउंट अगर मैं निकालूं, नोड काउंट कितना नोड देख पाए आप, आप सिर्फ एक ही नोड देख पाए, वो कौन सा नोड है, सिर्फ ज़ीरो। या फिर ऐसे बोल सकते हो कितने नोड को आप क्यू में पुश कर पाए, ओनली वन, ओनली वन। क्यों, क्यों भाई ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि साइकिल था, क्योंकि साइकिल था इसीलिए नहीं कर पाए, है ना। तो याद करो Kahn's Algorithm में क्या करते थे, जब जब क्यू में पुश करते थे ना, जब जब क्यू में पुश करते थे एलिमेंट को, तो वहाँ काउंट को प्लस प्लस करते रहेंगे, ठीक है। और जैसे ही हमारा कान्स का, Kahn's Algorithm ख़त्म होगा, while not of queue dot empty वाला जो कोड था हमारा, वाइल ये वाला कोड जैसे ही ख़त्म होगा, मैं लास्ट में चेक कर लूँगा कि इफ़ अगर काउंट मेरा नंबर ऑफ नोड्स के बराबर हो जाए, मतलब वी आर हैप्पी, हमने सारे नोड्स को विजिट कर लिया था, मतलब पक्का साइकिल नहीं रहा होगा, है ना, तो रिटर्न कर देंगे कि फॉल्स, भाई साइकिल नहीं है, है ना, नो साइकिल, ठीक है। और अगर count is not equal to n हुआ एल्स, तो भाई क्यों नहीं हुआ, क्योंकि साइकिल रहा होगा तभी तो नहीं चला पाए, तभी तो टोपोलॉजिकल सॉर्ट नहीं कर पाए, तभी तो Kahn's Algorithm नहीं चल पाया, है ना। तो रिटर्न कर देंगे ट्रू, मतलब साइकिल इज प्रेजेंट, ठीक है। कितना सिंपल सा था। अभी आप इस वीडियो को यहीं पर बंद करके जाके, अ, कोड कर सकते हो, ठीक है। बट फिर भी मैं कोड क्यों करूँगा अभी, मैं फिर से Kahn's Algorithm लिखूंगा अभी जब कोड करूँगा तो, ताकि मेरा भी प्रैक्टिस हो। यही मैं आपसे भी चाहता हूँ। कोई चीज़ मान लेते हैं ईजी लग रही है आपको, ऑब्वियस है ये कुछ नहीं है, Kahn's Algorithm दोबारा लिखोगे अभी आप जाके, बस एक काउंट वेरिएबल को प्लस प्लस करना है, एक्स्ट्रा एक लाइन होगा बस, ठीक है। बट स्टिल आपको जाकर लिखना है पूरा का पूरा बिना देखे Kahn's Algorithm, और उसी को बोलते हैं प्रैक्टिस, और उसी से आपका हाथ बैठेगा और कॉन्फिडेंस आएगा, ठीक है। बार बार लिखो ना, क्या दिक्कत है, ठीक है, बार बार लिखो, प्रैक्टिस होगी और स्ट्रांग होगा आपका फाउंडेशन, ठीक है। तो चलो फिर से Kahn's Algorithm लिखते हैं, ठीक है। और अगर हमें साइकिल मिल गया, मतलब हम टोपोलॉजिकल सॉर्ट नहीं लिख पाए, हम सारे नोड्स को नहीं विजिट कर पाए, मतलब साइकिल रहा होगा, तो in this way we will be able to detect cycle in a directed graph, है ना, यूजिंग BFS। क्यों? क्योंकि Kahn's Algorithm BFS ही था। अब समझ में आया क्यों मैंने पहले टोपोलॉजिकल सॉर्ट पढ़ने बोला था, ठीक है। तो चलो सिंपल सा कोड कर लेते हैं इसका, सेम स्टोरी रिपीट होगी, ओके। तो चलो इसका कोड कर लेते हैं। सेम क्वेश्चन है, directed detect cycle in directed graph, और लास्ट टाइम हमने DFS से किया था, इस बार हम BFS से करने वाले हैं, ठीक है। और सेम टोपोलॉजिकल सॉर्ट वाला कोड था ना Kahn's Algorithm का, वही यूज़ करें क्योंकि वो BFS ही तो है, है ना। तो याद करो क्या करते थे उसमें, क्यू लेते थे, ठीक है, और वेक्टर ले लेते थे इन डिग्री वाला, है ना, इन डिग्री, कुछ नहीं Kahn's Algorithm ही लिख रहा हूँ, ठीक है। Total number of nodes n ले लेता हूँ, ठीक है, वेरिएबल का नाम चेंज कर देता हूँ, एन है, और अभी इन डिग्री सबकी ज़ीरो है, इनिशियलाइज कर रहा हूँ, ठीक है। इन डिग्री पॉपुलेट करता हूँ, int u is equal to zero, u is less than n, u plus plus, ठीक है। इस यू से कहाँ कहाँ जा सकते हैं, int and v a d j of u, है ना, वहाँ वहाँ जा सकते हैं। तो जहाँ जहाँ जा सकते हैं उधर एरो जा रहा होगा, तो वहाँ की इन डिग्री बढ़ाएंगे, वी की इन डिग्री बढ़ा दिया हमने, ठीक है। अब आते हैं हमने, मैंने क्या बोला था, ये तो याद करो स्टेप वन था ना, स्टेप वन था, ठीक है, इन डिग्री भरने वाला। स्टेप टू क्या था, फिल क्यू, है ना, तो जिसकी इन डिग्री ज़ीरो की उसको पहले क्यू में डाल देंगे, है ना। तो for int i is equal to zero, i is less than n, i plus plus, ठीक है। If in degree of i is equal to is equal to zero है तो इसको क्यू में पुश करेंगे, तो क्यू डॉट पुश इस नोड को हम पुश कर देंगे। और याद करो मैंने क्या बोला था, हम काउंट रख लेंगे ना, count is equal to zero, कि कितने नोड को हम विजिट कर पाएँ, कितने नोड को हम क्यू में पुश कर पाएँ, ठीक है। तो क्यू में पुश किसको कर-, करते हैं, जो विजिट हो जाता है, जिस पर हम चले जाते हैं, ठीक है। तो वहाँ का काउंट प्लस प्लस कर लिया कि हमने काउंट मैं कर रहा हूँ कितने नोड को हम देख पा रहे हैं, विजिट कर पा रहे हैं। तो हमारा सेकंड स्टेप हो गया। थर्ड स्टेप याद है, सिंपल BFS लिख दो। देखो मैं पूरा का पूरा कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ अपने Kahn's Algorithm वाले कोड का, ठीक है, नथिंग न्यू है ना। जब तक क्यू एम्प्टी ना हो तब तक क्या क्या करना था, int u is equal to queue dot front, ठीक है, क्यू डॉट पॉप कर लिया, ठीक है। इस यू से कहाँ कहाँ जा सकते हैं, फॉर इंट एंड वी जा सकते हैं, ए डी जे ऑफ यू, है ना, इसी वी में जा सकते हैं, और जहाँ जहाँ जा गए उसका इन डिग्री माइनस कर दिया, ठीक है। ये सब पिछले वीडियो में सब समझा चुका हूँ, देख लेना पिछले वाला video. In degree of v अगर ज़ीरो हो गया तो क्यू डॉट पुश वी करेंगे, और क्यू में पुश हो गया मतलब वो नोड विजिट हो गया, तो काउंट प्लस प्लस करा कि हमने इस नोड इतने इस नोड को भी विजिट कर लिया, ठीक है। अब ख़त्म हो गया ये वाइल लूप, जब ख़त्म हो जाएगा तो लास्ट में चेक कर देंगे if count is equal to equal to total number of nodes, ठीक है, मतलब वी विजिटेड ऑल नोड्स, ठीक है, मतलब नो साइकिल, है ना, तो रिटर्न फॉल्स, नो साइकिल, ठीक है। एल्स अगर ऐसा नहीं हुआ तो पक्का साइकिल रहा होगा तो ट्रू कर दो, साइकिल था, है ना, ठीक है। रन करके देख लेते हैं, आई होप रन हो जाना चाहिए। लेट्स सी, चल जाओ, क्या हो गया, फिर से कर लें क्या, लेट्स सी, ग्रेट। इसको सबमिट करके देखते हैं, पास हो जाने चाहिए, 410 टेस्ट केसेस सारे पास हो जाने चाहिए, और आई थिंक सारे पास हो गए हैं। Great, we have solve this question. आखिरकार हमने डिटेक्ट साइकिल, एक Directed Graph में साइकिल डिटेक्ट कर लिया यूजिंग BFS ऑल्सो। हमारा एक और टॉपिक कंप्लीट हो गया, ठीक है। और ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, देखो कितने लोगों ने पूछा है इसको, है ना, Adobe, Amazon, BankBazaar, Flipkart and many more, ठीक है। अब हम नेक्स्ट वीडियो में कुछ क्वेश्चंस बनाएंगे जो हमने सीखा अब तक कंसेप्ट, जो कंसेप्ट हमने सीखे हैं उस पर कुछ क्वेश्चंस बनाएंगे, तभी कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, है ना। You will be, you will get a sense कि अच्छा now you are able to do the application of the concept that you have learned, okay. तो see you in the next video, thank you.